Hello friends, welcome to S H fashion world. आज की वीडियो में मैं, जैसा कि आपने देख लिया, मैं बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन सिखाने वाली हूँ। सिंपल डिज़ाइन है, किसी भी प्रोजेक्ट पे आप इसको बना सकते हो। मफलर बनाना चाहते हो या आप अपने लिए कार्डिगन बनाना चाहते हो, बच्चों के लिए स्वेटर बनाना चाहते हो, सिंपल सा डिज़ाइन अगर अब आप चाहते हो, हो तो आप इस डिज़ाइन को ट्राई कर सकते हो। जेंट्स के लिए हाफ स्वेटर बनाना चाहते हो तो इस डिज़ाइन को आप ट्राई कर सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए आपने रखनी है सिक्स के मल्टीपल में फंदे, प्लस आपको बाद में इसमें फोर कर लेना है। फोर हमारे एक्स्ट्रा जो है स्टिच रहेंगे, ठीक है। चार से गुणा, छः से गुणा करके आपको फंदे लगाने हैं और जमा बाद में आपको इसमें चार कर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे आप देख सकते हो, मैंने लगाए हैं यहाँ पे सिक्सटीन फंदे। अब छः से गुणा करके बारह और प्लस उसमें चार करके सोलह फंदे मैंने यहाँ पर लगाए हुए हैं। सो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर वॉच कीजिएगा, तभी आपको डिज़ाइन अच्छे से समझ में आएगा। पहली रो सीधी तरफ से, रो वन राइट साइड से पहला फंदा सीधा उतारा, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे। यहाँ से हम अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट कर रहे हैं। दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे और एक फंदे को स्लिप करेंगे। आप देखिए शुरू का एक फंदा छोड़ देंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक हम फिर से अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इस रो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसी की तरह आपको बनानी है row two, sorry row three और रो फाइव, इसी की सेम इसी की तरह आपको बनानी है। रो थ्री और रो फाइव सेम इसी तरह आपको बनानी है। तो फिर से देख लीजिए क्या किया हमने, क्या करेंगे। दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, अब एक फंदे को स्लिप करेंगे। सारी रो हमने इसी तरीके से कंप्लीट करनी है और इसी की तरह फिर से सुन लीजिए, इसी की तरह आपको बनानी है रो थर्ड और रो फाइव। लास्ट में आपके पास तीन फंदे बचेंगे, दो आपने उल्टे बनाने हैं और जो लास्ट स्टिच है हमारा उसको हमने सीधा बुनाई कर लेना है। ये हो गई हमारी रो वन राइट साइड से, ठीक है। इसी की तरह रो थर्ड और रो फाइव भी बनानी है। अब आ जाइए रो टू पर रॉन्ग साइड से। अब इस रो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसी की तरह आपको रो फोर भी बनानी है। तो पहले फंदे को उतारा, धागा पीछे ले गए, दो फंदे सीधे बनाएंगे जो पिछली रो में हम उल्टे बना रहे थे, धागा अपनी तरफ। अब एक फंदा जो स्लिप कर रहे थे हम उसको हमने यहाँ पे भी स्लिप ही करना है, धागा पीछे ले गए, दो फंदे सीधे, वन टू, धागा अपनी तरफ, दो फ, एक फंदा उल्टा, ठीक है, धागा पीछे। आप देखिए शुरू का एक फंदा छोड़ देंगे और यही छह फंदे हम बार बार रिपीट करेंगे। क्या रिपीट करना है ध्यान से देखिए, दो फंदे सीधे, एक फंदा स्लिप किया, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा बनाया, <clears throat> ठीक है। इसी की तरह आपको रो फोर भी बनानी है।
अब एक बार फिर से देख लीजिए क्या किया। दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ़, एक फंदे को स्लिप करेंगे। जिस फंदे को हम स्लिप कर रहे थे उस फंदे को हमने स्लिप ही करना है। अगेन दो फंदे सीधे बनाएँगे, धागा अपनी तरफ़, एक फंदा उल्टा। सारी रो हमने इसी तरीके से कंप्लीट करनी है। लास्ट में बचेंगे तीन फंदे, दो सीधे बनेंगे और लास्ट के फंदे को हमने उल्टा बुनाई कर लेना है। तो ये रो आप यहाँ पे कंप्लीट कर लीजिए रो फाइव तक। उसके बाद मैं आपको बताऊँगी रो सिक्स हमारी किस तरीके से पड़ेगी। तो इसी की तरह आपको बनानी है अब, ठीक है। रो वन ही हम यहाँ पे रिपीट करेंगे, रो थर्ड में भी और रो फाइव में भी। तो राइट साइड से देखिए रो फाइव तक मैंने यहाँ पर बुनाई कर ली है, ठीक है। और राइट साइड से हमने रो वन रिपीट करनी है, रॉन्ग साइड से हमने रो और टू रिपीट करनी है। तो अब रो सिक्स पे आ जाइए। रो सिक्स में भी फिर से अगेन हमने रो टू ही रिपीट करनी है, ठीक है। जो रो सिक्स है उसमें भी हमने रो टू ही रिपीट करनी है। क्या रिपीट करनी है? पहले फंदे को उल्टा उतारा, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक फंदे को स्लिप करेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। तो यही छह फंदे हमने बार बार रिपीट करनी है एज स्टिच को छोड़कर, ठीक है। तो इस रो को भी आप कंप्लीट कर लीजिए। रो वन, रो टू की तरह ही ये रो भी आपको बुनाई करनी है। आ जाइए रो सेवन पर राइट साइड से, सातवीं रो सीधी तरफ से। तो ध्यान से देखिए इस रो में क्या करेंगे। पहले फंदे को उतारा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बनाएँगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। अब ये जो फंदा हम यहाँ पे स्लिप कर रहे थे इसको भी हमने सीधा बुनाई कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से हमने सीधा बुनाई कर लेना है, धागा अपनी तरफ। फिर से यही छह फंदे रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। अब ये जो स्लिप कर रहे थे फंदे इसको हमने सीधा बुनाई कर लेना है। लास्ट में हमारे पास बचेंगे तीन फंदे, दो बनेंगे हमारे उल्टे और लास्ट के फंदे को हमने सीधा बुनाई कर लेना है, ठीक है। अब आ जाइए रो एट पर रॉन्ग साइड से। तो रो एट रॉन्ग साइड से किस तरीके से करेंगे, पहले फंदे को उतारा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा आगे, एक फंदा उल्टा। अब ये सारी रो हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे, दो फंदे सीधे और एक फंदा उल्टा। ये सारी रो हमने इसी तरीके से ही कंप्लीट करनी है, ठीक है। दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। लास्ट में भी आपके इसी तरीके से बनेंगे, दो फंदे सीधे और लास्ट का स्टिच उल्टा।
तो आप यहाँ पर देख सकते हो रो एट तक बुनाई करने के बाद हमारा डिज़ाइन भी यहाँ पर ओवर हो जाता है। इसमें आपको हल्का सा डिज़ाइन दिख रहा होगा, देखिए बिल्कुल थोड़ा सा डिज़ाइन दिख रहा होगा। तो मैं दिखाती हूँ आपको हमारा ये डिज़ाइन किस तरह से दिखेगा। तो देखिए जैसे जैसे हम इस डिज़ाइन को बुनाई करते जाएँगे वैसे वैसे देखिए हमारा ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन कुछ इस तरीके से बनता जाएगा। बहुत ही सिंपल सा डिज़ाइन है। जैसे जैसे हम इसकी बुनाई करते जाएँगे वैसे वैसे देखिए हमारा ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन कुछ इस तरह से बनता जाएगा। ठीक है, राइट साइड से कुछ इस तरह से दिख रहा है डिज़ाइन और रॉन्ग साइड से देखिए कुछ इस तरह से हमारा ये डिज़ाइन दिख रहा है। सो I hope आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा, मेरा डिज़ाइन पसंद आया होगा। प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।